Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Rajasthan GK के एमसीक्यूज़ की जो हमारी सीरीज़ चल रही है, आज ये उसका सिक्स पार्ट है। इससे पहले मैं पांच पार्ट अपलोड कर चुकी हूँ। हर वीडियो में दस से बारह क्वेश्चंस हैं, दस से बारह एमसीक्यूज़ हैं। उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, आप वहाँ पे जाके चेक कीजिएगा और उन वीडियोस को भी देखिएगा ताकि आपको राजस्थान के जीके से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ के बारे में पता चल सके। इस वीडियो में मैं जो आपको क्वेश्चन बताने जा रही हूँ वो आपको RPSC, RSMSSB, Ptwar, Reet, Constable, group D इन सारे एग्जाम में बहुत ही हेल्प करेंगे। आपको इस वीडियो को देखने के साथ साथ इसके नोट्स भी बनाते रहने हैं, जिससे आपको फ्यूचर में रिवीजन में ईजी रहेगा। इसको आप वन लाइनर करके नोट कीजिए ताकि जब आप एग्जाम में लास्ट टाइम से पहले रिवीजन करने बैठे तब आपका रिवीजन एकदम क्विक से हो जाए। तो आप चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें हम क्या करेंगे, जो राजस्थान की कृषि है ना उससे रिलेटेड एमसीक्यूज के बारे में देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, राजस्थान में माही कंचन, माही धवल और मेघा किसमें है, किसकी किस्में हैं? तो कौन कौन सी? माही कंचन, माही धवल और मेघा। ये अक्सर किस्मों जो होती है ना फसलों की, उसके क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है मक्का। ये सारी मक्का की किस्में हैं। इस वीडियो में हमारा टाइप कैसे रहेगा, आपके सामने क्वेश्चन दिया जाएगा एक एमसीक्यू जिसके चार ऑप्शन आपके सामने रहेंगे। तो आप वीडियो को पॉज करके इसका आंसर सोच सकते हैं, क्योंकि पहले मैं स्क्रीन पर इसका आंसर नहीं बताऊंगी ताकि आपको अपना प्रिपरेशन का लेवल पता चल जाएगा कि आपने कैसी तैयारी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान का वह कौन सा वृक्ष है जो बंजर भूमि में उगकर रेगिस्तान प्रसार को रोकता है व साथ में ईंधन की पूर्ति करता है? तो इसका आंसर है अरडू। जो अरडू होता है वह क्या करता है, बंजर भूमि में उगता है और रेगिस्तान प्रसार को रोकता है और ईंधन की पूर्ति भी करता है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में हरी भरी राजस्थान योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? हरी भरी राजस्थान योजना, इसमें हम क्या करेंगे, क्योंकि हम क्विक रिवीजन कर रहे हैं तो इसलिए मैं आपको इसकी एक्सप्लेनेशन ज़्यादा नहीं दूंगी। अगर आपको मुझसे किसी इसमें किसी टॉपिक पर सेपरेट वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता दें, मैं उस पर वीडियो अपलोड कर दूंगी। तो इसका आंसर है उन्नीस सौ इक्यानवे। तो हरी भरी योजना, हरी भरी राजस्थान योजना शुरू हुई थी उन्नीस सौ इक्यानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के अरावली क्षेत्र में कृषि कार्यों को कौन सा कारक नियंत्रित करता है? कृषि को नियंत्रण करने वाले कारक, जैसा कि आपने भूगोल में पढ़ा होगा राजस्थान के, कि कृषि को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं या नियंत्रित करने वाले कारक कौन कौन से होते हैं। तो अरावली क्षेत्र में वह है उच्चावच। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भूमि सुरक्षा फसल के नाम से जानी जाती है कौन सी भूमि? भूमि सुरक्षा फसल के नाम से वह जानी जाती है मूंग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, वालरा क्या है? वालरा होता है दक्षिण राजस्थान में आदिवासियों द्वारा की जाने वाली कृषि। आपने अगर जूमिंग कृषि का नाम सुना हो तो आप इससे अच्छे से समझ जाएंगे। वालरा जो है वो एक जूमिंग कृषि ही होती है। इसमें क्या होता है, जो आदिवासी लोग होते हैं वो भूमि को, बंजर भूमि को जला देते हैं और उसकी जो राख होती है उसको खाद के रूप में प्रयोग करते हैं। एक भूमि पर काफी टाइम से फसल कर दे जाते हैं तो वो भूमि क्या धीरे धीरे बंजर हो जाती है। तो आदिवासी लोग क्या करते हैं, उस बंजर भूमि को जला देते हैं और उसके राख को खाद के रूप में यूज करते हैं। फिर कुछ टाइम बाद वो भूमि होती है वो फिर से यूज आ जाती है कृषि कार्य के लिए। तो इस प्रकार वालरे का ऑप्शन हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शुष्क उद्यानिक केंद्रीय शोध संस्थान कहाँ स्थित है? शुष्क उद्यानिक केंद्रीय शोध संस्थान, तो यह स्थित है जोधपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंद्रा जूड़ावर के जैसी उन्नत किस्म है, तो ये किसकी किस्म है? चंद्रा जूड़ावर, ये है ऑप्शन नंबर ए, इसका करेक्ट आंसर है मूंगफली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मादक पदार्थों के उत्पादन में राजस्थान का कौन सा जिला अग्रणी है? मादक पदार्थ, ठीक है, तो जो अग्रणी जिला है वह है चित्तौड़गढ़। आपको ये ध्यान रखना है क्योंकि ये सारे हम पढ़ते जाते हैं, एक बार हमको लगता है कि हमें याद हो गया है पर लास्ट टाइम में सब मिक्सअप हो जाता है, इसीलिए मैं आपको कह रही थी वन लाइनर नोट्स बना रहोगे तो फिर एक लास्ट टाइम में रिवीजन में आपको काफ़ी ईजी रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भागीरथ योजना को 1990 ईस्वी में लागू किया गया था, यह किस क्षेत्र में लागू की गई? भागीरथ योजना, तो इस क्वेश्चन में आपको एक बात ये जानने को मिल गई कि भागीरथ योजना को 1990 में शुरू किया गया था और यह किस क्षेत्र में लागू की गई, तो वह है कृषि एवं सहकारिता। तो इस प्रकार राजस्थान जीके से रिलेटेड आज के हमारे एमसीक्यूज पूरे होते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप उन्हें लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और यूट्यूब के मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आप मेरी आने वाली हर वीडियो से अपडेट होते रहेंगे। अगर आप मुझसे किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you so much.